हलो अबरीबन तो भाई स्वागत करता हूं फिर से एक नहीं वीडियो में तो आज जो गाड़ी खड़ी है वह दिखरी हुए गाड़ी का मोडल कौन सा है और जो भाई गाड़ी जिनकी है ना उनको तो भाई ऐसा कोई निया जो यूटूब पर जानता ना हो तो भाई के अंदर में मिरर फोल्डिंग कर रहो तो देखो भी यह अरुन भाई की गाड़ी है तो आपको तो यह देखो भाई यह 34 अरुन भाई गाड़ी का नंबर है किया सेल्टोस और आज जो इसमें लग रहा है वह मिर फोल्ट इसको पुराने मिरट थे ना भाई वो रंडी वा क्या है और यह इसका स्विच है जो इसके अंदर लएगा और जो स्विच की इन्होंने फिनिशिंग करिये भाई वो अलग ही लेवल कि अगरा प्रेटा में पी इनकी फिनिशिंग वगरा देखोगे तो भाई बाहर से ऐसा लएगा इन्हीं काम करवा रखा है तो एक बार इ नहीं दूंगा बागी जो चीज़े वह बताएंगे कि सेल्टॉस में भी मिरर फोड अबलेवल है इनके पास है निकु भाई अच्छा तो कितने तक का मतलब बजट के अनुस चला जाता है खर्चा सेल्टॉस में 14,000 का भी आता है और 18,000 का और एक बात है कि इस गाड़ी मे आधे जादा बहुत सारा काम आपने कर रखाया बट उसकी वीडियो पहले थी नहीं बट आज की वीडियो भाई वह मी दिखाऊंगा और साथ में अरुन भीया का आज पर्सनल एक्सपीरियंस भी उनका बतवाऊंगो कि निकु भाई से काम करवाने के बाद कैसा लगता है है ना तो चलो भाई तो मिलते हैं वीडियो के एंड में जब निकु आरुन भीया का जब हम पर्सनल रिव्यू लेंगे तो भाई ओवरॉल मैंने आपको और भीम के दिखा दी इसकी और स्विच की स्विच की फिनिशिंग वह थी वह मैंने काफी अच्छी दिखा दिया लगा के दिखा चाट के लगा है चलो भी आरुन भीया के पास फलते हैं तो कैसे लगा आपको और विया काम और इसकी फिनिशिंग की गई है बहुत अच्छी करी है सर्दा और जिने बहुत प्यारी फिटिंग करी है मतलब आप देखो कि क्वालिटी काफी अच्छी है और या जुआ ज्यादा पता न चल रहा कि बाहर से करवा है अब जन बंदों को पता होगा वो जैसे लेमन बैट या टन में आप लाटाई Eckern तो इससे तो देखो भाई सबसे पहले तो यहां से काम करना स्टार्ट कर देता है उसके बाद अगर आगे की वीडियो के लिए जुड़े रहे तो कि आपको नई नई कार की जितनी भी लेटेस्स आती है उसके लिए निकु भाई आपको अपडेट करते रहेंगे है अरुन भीया चलो वीडियो करते हैं तो भाई अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को भाई लाइक करो शेयर करो कमेंट करो और चैन